So hi everyone, once again welcome back to my channel. My name is Shashi Kumar and currently I am a second year MBBS student. यार एक बहुत इंपॉर्टेंट डाउट है, एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है जो आप फेस कर रहे हो। मुझे पता चला, पता है कैसे पता चला? कल जब मैं टेलीग्राम का लाइव सेशन अटेंड कर रहा था, वहाँ पे काफ़ी सारे बच्चे मेरे से पूछ रहे थे कि भैया अभी जो मॉक टेस्ट चल रहे हैं ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों, अब ये मॉक टेस्ट में जो सिलेबस आ रहा है वो फुल सिलेबस आ रहा है, भैया ये फुल सिलेबस को रिवाइज कैसे करके जाए ये आप बता दो। और ये प्रॉब्लम पता है सिर्फ आप फेस नहीं कर रहे हो, ये प्रॉब्लम मैं भी अपने समय में फेस कर रहा था। और यार मैंने बहुत सारे अपने कलीग से बात किया, यार वो भी ये प्रॉब्लम फेस कर रहे थे अपने प्रिपरेशन के समय में कि यार ये जो मॉक टेस्ट हो रहा है इस मॉक टेस्ट में पूरा सिलेबस आता है, अब इसको हम रिवाइज कैसे करके जाए। गाइस इस वीडियो में मैं आपको सॉल्यूशन देने जा रहा हूँ कि आप कैसे करके जाओगे। वीडियो को लास्ट तक देखना। और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया तो वो ज्वाइन कर लो, क्योंकि वहीं पे छोटे-छोटी बातें होती रहती है और 9 पीएम में हर रोज मैं आपसे लाइव कांटेक्ट करने की कोशिश करता हूँ। कुछ भी डाउट हो आप मेरे से पूछ सकते हो। तो यार ये जो मॉक टेस्ट हो रहा है, इस मॉक टेस्ट में जो फुल सिलेबस आ रहा है इसको रिवाइज कैसे करके जाए। मेरे मित्र एक चीज़ ध्यान सुनना, जब आप जब आप ट्वेल्थ में थे तो आप एलेवेंथ के कुछ कुछ चैप्टर्स आप बहुत बार पढ़े होंगे, है ना। I hope ये करोगे, क्योंकि मैं भी करता था कि जब आप ट्वेल्थ में थे तो आपने एलेवेंथ का बहुत सारे चैप्टर्स बार बार पढ़ा होगा, तो इसलिए आपका एलेवेंथ स्ट्रांग होगा। ट्वेल्थ आपका जब लास्ट लास्ट होते गया तो आप ट्वेल्थ का चैप्टर्स अच्छे से रिवाइज नहीं कर पाए, मेनली ट्वेल्थ का लास्ट वाला पोर्शन, ठीक है। तो अब आपको करना क्या है ना कि देखो ध्यान सुनो, मैं चैप्टर वाइज बात करता हूँ बायोलॉजी के लिए। जब भी आपका मॉक टेस्ट हो तो आपको करके क्या जाना है कि यार वो वैसे सारे चैप्टर्स को आपको रिवाइज करके जाना है जो याद करने वाला है, जो मेमोरी बेस्ड है, जो आप बार बार भूलोगे। लाइक एलेवेंथ का हम बात करते हैं, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन हो गया, प्लांट किंगडम एनिमल किंगडम हो गया, मॉर्फोलॉजी हो गया, एनाटॉमी हो गया, ये सारे चैप्टर्स आप बार बार भूलोगे, तो ये आपको करके जाना है। यार आप सेल बायोलॉजी तो नहीं पढ़ोगे ना बार बार, आप सेल डिवीजन तो बार बार नहीं पढ़ोगे ना, तो ये जो चैप्टर है ये एक बार पढ़ लिए दिमाग में चला जाता है, ठीक है। आपको हाँ दो तीन दिन पे एक बार रिवाइज कर लो, चलो अगले मॉक टेस्ट में कर लेते हैं, इस बार नहीं करेंगे, तो ऐसे करके आप कर सकते हो। जैसे मान लो कि आपका एक मॉक टेस्ट दो दिन के बाद है, आप क्या करोगे कि इस मॉक टेस्ट में हम पूरा प्लांट फिजियोलॉजी को एकदम अच्छे तरीके से रिवाइज करके चले जाते हैं और अगले मॉक टेस्ट जब होगा उसमें हम ह्यूमन फिजियोलॉजी पढ़ लेंगे। ऐसे आप कर सकते हो। देखो मॉक टेस्ट आपका फाइनल नहीं है, फाइनल आपका नीट है। तो आपके दिमाग में एक ये चीज भी होना चाहिए कि यार मुझे नीट में अच्छा परफॉर्मेंस करना है, उसके लिए भी रिवाइज करना है। ऐसा नहीं कि जल्दीबाजी में कर लिए, टाइम भी खत्म हो गया और यार अच्छे से हो भी नहीं पाया। इसीलिए मैं बता रहा हूँ कि यार आप कुछ चैप्टर्स को ही पढ़ना लेकिन अच्छे से करके जाना, ठीक है। In this in case of biology twelfth का क्या करेंगे भैया, तो ट्वेल्थ में भी आप रिप्रोडक्शन नहीं पढ़ोगे क्योंकि रिप्रोडक्शन आपको अच्छे से याद होगा, हाँ होगा। आप क्या करके जाओगे तो आप human health health and disease पढ़ के जाओ, आप इवोल्यूशन पढ़ के जाओ, आप इकोलॉजी पढ़ के जाओ, वो सारे लास्ट के चैप्टर्स जो आपने बस एक ही बार पढ़ा होगा, बस दो बार ही पढ़ा होगा, और उससे क्वेश्चंस आते हैं मेरे मित्र, उससे सात आठ क्वेश्चन आते हैं नीट में भी, पूरा इकोलॉजी मिला के, तो आप वो पढ़ के जाओ।
है ना। अब फिजिक्स में क्या करेंगे भैया, तो जो मैं करता था, ऑनेस्टली मैं बता रहा हूँ मैं क्या करता था। जैसे मान लो कि दो दिन के बाद मॉक टेस्ट है, मैं क्या किया कि दो दिन से पहले जो मेरे क्लास टीचर्स के नोट्स थे उस नोट्स को अच्छे तरीके से रिवाइज करके जाता। सिंपल सी बात है, चार घंटा बैठोगे आप पूरा नोट्स को रिवाइज कर लोगे, ठीक है। अब रिवीजन में क्या करेंगे भैया, रिवीजन में आपको क्या करना है, नोट्स पढ़ना है, प्लस नोट्स में जो टीचर से क्वेश्चंस करवाए होंगे वो करना है। पता है क्यों? क्योंकि यार उस नोट्स में जो टीचर्स कॉन्सेप्ट्स पढ़ाते हैं उस कॉन्सेप्ट बेस्ड एक क्वेश्चन आपको मिल जाता है, मतलब उस कॉन्सेप्ट का आपको यूज पता चल जाता है, और यही चीज आपको करना है। साथ साथ में अगर आपको कोई चैप्टर वीक है तो उसका वीडियो देख लो, उसके क्वेश्चंस कर लो, ठीक है। तो ये माइंडसेट आपको रखना है, है ना। माइंडसेट आपका ये रहना चाहिए, टाइम सेट करो कि यार मुझे चार घंटा में ये पूरा नोट्स पढ़ लेना है। यही चीज़ मैं भी करता था और यही आपको भी करना है। अब केमिस्ट्री में क्या करेंगे भैया, केमिस्ट्री में देखो ध्यान सुना, Organic chemistry में आपको वही चीज़ करना है। टीचर्स का जो नोट्स होगा वो नोट्स को पढ़ के जाना। आपने बनाया होगा ना यार, नोट्स किस दिन के लिए बनाते हैं, नोट्स इसी दिन के लिए बनाते हैं, लास्ट के समय में रिवीजन करने के लिए। नोट्स पढ़ोगे, नोट्स के क्वेश्चंस करोगे। Inorganic chemistry में एनसीईआरटी पढ़ के जाओ। एनसीईआरटी से भी पहले आप टीचर्स के नोट्स से केमिकल बॉन्डिंग पढ़ के जाओगे, अच्छे से केमिकल बॉन्डिंग पढ़ लिए, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना सीख लिए, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड पढ़ लोगे, मेटलर्जी एनसीईआरटी से पढ़ के जाओगे। तो ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स आप करके जाओगे। फिजिकल केमिस्ट्री में भैया सिमिलर चीज़ है, टीचर्स का नोट्स प्लस नोट्स में जो फॉर्मूला होगा प्लस नोट्स में क्वेश्चंस जो करवाए होंगे वो सारा आपको रिवाइज करके जाना। दो चार क्वेश्चन आप कर लोगे ना तो आपको हर फॉर्मूला का यूज पता चल जाएगा। फॉर्मूला आप फिजिक्स में भी करके जा सकते हो। ये एक आइडिया जो मैंने आपको दिया, ये आपको हर मॉक टेस्ट से पहले करके जाना है। बस ध्यान रखना कि एक कॉन्फिडेंस आना चाहिए अंदर से, फीलिंग ऑफ कंप्लीटनेस आना चाहिए अंदर से, तब जाके आपको मॉक टेस्ट में मार्क्स भी आएगा। फीलिंग ऑफ कंप्लीटनेस कैसा कि यार आप अपने तरफ से पूरा फोर्स लगा के गए हो मॉक टेस्ट देने, ऐसा नहीं कि बस उठ के चले गए मॉक टेस्ट देने। और यार मॉक टेस्ट के मार्क्स से कभी डिप्रेस मत होना, मॉक टेस्ट के मार्क्स से कभी डिप्रेस मत होना, क्योंकि यार जब मैं मॉक टेस्ट देता था नीट 2019 में तो मेरे भी बहुत कम मार्क्स आते थे, लेकिन मुझे एक चीज पता था कि यार मॉक टेस्ट मेरा सिलेक्शन डिसाइड नहीं करेगा, सिलेक्शन डिसाइड करेगा कि यार मॉक टेस्ट का मैं एनालिसिस कर रहा हूं या नहीं, जो क्वेश्चन मॉक टेस्ट में पूछे जा रहे हैं वो मेरे से रूम पे बन रहे हैं या नहीं। अगर बन रहे हैं तो अच्छी बात है, बस आपको स्पीड बढ़ाना है, स्पीड बढ़ाना है और यही चीज़ पे आपको काम करना है, और आप करो और आपका सिलेक्शन होगा, I am hundred percent sure. आप बस खुद में बिलीव रखना कि यार मैं मॉक टेस्ट का एनालिसिस अच्छे तरीके से कर रहा हूं और मेरा सिलेक्शन होगा, ठीक है। So that's all about this video. I hope आपको वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो से कुछ सीखने को मिला तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और telegram channel जरूर ज्वाइन करना। बाय बाय, टेक केयर, पढ़ते रहना।